बेगम जोधा, अब इस वक्त यहाँ कहीं बाहर जा रही हैं या कहीं बाहर से आ रही हैं आप?
आ, हम वो अम्बे माँ के मंदिर गए थे।
बेगम जोधा, आप तो मुगल सल्तनत के शहंशाह के खास बेगम हैं, कहीं भी आ जा सकती हैं, आपके आने जाने पर कोई पाबंदी नहीं है। लेकिन खास बेगम होने के साथ साथ आप इतनी समझदार भी हैं। आप जानती कि इस तरह महल से बाहर अकेले इस वक्त बिना किसी दासी या किसी सिपाही की टुकड़ी के बाहर जाना खतरे से खाली नहीं है। आप ये भी जानती हैं कि इस वक्त मुगल सल्तनत पर दुश्मन घात लगाए बैठा है, आप ही की जान को खतरा हो सकता है।
आप ठीक कह रही हैं, अपनी भूल के लिए हम क्षमा चाहते हैं।
कोई बात नहीं, बस अगली बार एक ख्याल रखें, अपने साथ किसी दासी या सिपाही की टुकड़ी को ले जाए या फिर कम से कम किसी को बताकर चली जाए। आप हमें बता सकती हैं, हम आपकी हिफाजत का पूरा इंतजाम करेंगे।
जी।
खुदा हाफिज। आपको लगता है कि यहाँ किसी को पता नहीं है कि आप कहाँ जाती हैं? आपकी रातों की तफरी की मालूमात हमें भी है बेगम जोधा, और जलाल को भी।
पूरा एपिसोड देखिए Zee five पर।
आदाब शहंशाह। हुजूर, आपके हुक्म के मुताबिक हमने उस झोपड़े की तफ्तीश की है और छानबीन से हमें ऐसा कुछ नहीं मिला जिससे कि कोई नतीजा निकाला जा सके। कभी कभार रात को कोई भिखारी वहां आकर आसरा लेता है, मगर कल रात को वहां कोई नहीं था। हुजूर, हुजूर, कल रात वहां कोई नहीं था हुजूर।
होता भी कैसे अतका साहब, क्योंकि वो इंसान तो जोधा बेगम से दरिया के किनारे मिला था। शुक्रिया अतका साहब, बस यही जानना चाहते थे, आप जा सकते हैं।
गुस्ताखी मुआफ हुजूर, मगर आप कुछ परेशान लग रहे हैं। अगर आप चाहें तो अपने दिल की बात हमसे कह सकते हैं, शायद हम आपकी कोई मदद कर सकें।
कुछ बातें ऐसी होती हैं अतका साहब जिनका सामना इंसान को अकेले ही करना होता है, फिर चाहे वो फ़कीर हो या बादशाह, वो उन्हें किसी से बांट नहीं सकता।
जैसी हुजूर की मर्जी। इजाजत दीजिए हुजूर।
मोती, हम शहंशाह को आरती और प्रसाद देकर आते हैं। शहंशाह।
होशियार, बादशाह जलालुद्दीन मोहम्मद तशरीफ ला रहे हैं।
आओ जलाल, तुम्हें देखकर बहुत खुशी हुई। देखो ना, कब से बना रहे हैं, हमसे होता ही नहीं है।
जब आपको इसमें मुश्किलात का सामना करना पड़ रहा है तो आप इसे छोड़ क्यों नहीं देती हैं अम्मी जान?
ये सुई तुम्हारी दादी जान की है बेटा, उन्हें ये सब करना बहुत पसंद था और हम ये कोशिश कर रहे हैं कि उनकी विरासत एक पुश्त से दूसरी तक जा सके। लेकिन तुम इतने परेशान क्यों लग रहे हो? क्या बात है? अब बताओ भी, ऐसा क्या है जिसने हमारे बेटे को इतना परेशान किया हुआ है?
अम्मी जान, औरतों को समझना इतना मुश्किल क्यों है?
क्यों, क्या बात है?
कुछ नहीं अम्मी जान, बस ऐसे ही। हम बस ये जानना चाहते हैं कि अगर हम किसी पे यकीन करते हैं तो क्या उसकी जिम्मेदारी नहीं बनती है कि वो हमारे यकीन को बनाए रखे?
बेशक बनती है।
और अगर वो इंसान ऐसा करता है तो फिर हमें क्या करना चाहिए?
यकीन जितनी नाजुक चीज है बेटा, उतनी ही पेचीदा भी है। कई बार हालात ऐसे हो जाते हैं कि सामने वाला चाह कर भी हमसे सच बयां नहीं कर पाता, कभी किसी मजबूरी की वजह से तो कभी किसी खौफ की वजह से। ऐसे में हमारा फर्ज बनता है कि हम मालूम करें कि हमारा अजीज हमसे सच क्यों नहीं बोल पा रहा।
और अगर वजह न मिल पाए तो हमें इंतज़ार करना चाहिए, क्योंकि सही वक्त आने पर अगर वो शख्स हमारी इज्जत करता है तो खुद ब खुद हमें सब कुछ बता देगा। बेटा, दुनिया में हर चीज़ के लिए कुछ न कुछ देना पड़ता है और यकीन का बदला यकीन ही होता है। मगर ये बताओ, तुम किसके बारे में पूछ रहे हो?
है कोई जो बहुत करीब है जिस पर हमने यकीन किया था, लेकिन फिर आप कह रही हैं कि हमारे पास इंतज़ार करने के सिवाय और कोई रास्ता नहीं। तो ठीक है, शुक्रिया अम्मी जान, आपकी वजह से हमारे दिल को सुकून मिला। अब हम निकलते हैं।
प्रणाम शहंशाह, प्रणाम मलिका आजम। जोधा बेगम ने सभी से हरम के बड़े कक्ष में उपस्थित होने की प्रार्थना की है। शहंशाह, आपसे भी उनकी यही विनती है।
हम स्वयं को बदलना चाहते हैं। आज तक हमने हरम में वही किया जो हमें ठीक लगा, जिसकी आवश्यकता हमने अनुभव की। परंतु हम पहले दिन भी यही मानते थे और आज भी यही कहेंगे कि हरम को संभालने में सबसे अधिक श्रेष्ठ रुकैया बेगम ही है। इसलिए हम अपना पद छोड़ना चाहते हैं।
देखा महामंगा, हमने आपसे कहा था ना कि जोधा बेगम यहाँ ज्यादा दिन नहीं टिक पाएंगी।
बेशक बेगम रुकैया, हरम चलाना बच्चों का खेल नहीं है।
आप ऐसा नहीं कर सकती। आखिर हम सबने आपको चुना है।
आप अपनी जिम्मेदारी से नहीं हट सकती। आप ऐसा क्यों कर रही हैं जोधा बेगम? हरम को आपकी जरूरत है।
हम जानते हैं कि हमारे इस निर्णय से आपको निराशा हुई है, परंतु हरम को संभालने में रुकैया बेगम ही सर्वश्रेष्ठ है। इसलिए शहंशाह हम आपसे प्रार्थना करते हैं कि हरम का कार्यभार रुकैया बेगम को सौंप दिया जाए।
जरा रुकिए जोधा बेगम, हरम मुगल सल्तनत और तहजीब का किला है। यहाँ हजारों बेगमात, बांदिया और कनीज की जिंदगी का फैसला होता है। और आप शायद भूल गई कि इंतखाब के वक्त हमने आपके नाम की हिमायत की थी, इसीलिए तो ये ओहदा आपको मिला है। और अगर हमें ये जिम्मेदारी निभानी होती तो हम आपके नाम की हिमायत करते ही नहीं। हमने हरम बहुत सालों तक संभाला है, अब हम इन सब में नहीं पड़ना चाहते। और वैसे भी यहाँ पर बहुत सारी बेगमात हैं जो हरम को आपके अख्तियार में देखना चाहती हैं, इसलिए हरम की जिम्मेदारी तो आप ही संभालेंगी।
हमारे कुछ निजी कारण है रुकैया बेगम, अब हम ये सब नहीं संभाल सकते।
ज़ाती मामले सबके पास होते हैं जोधा बेगम।
पूरा एपिसोड देखिए Zee five पर।